Hello, hello, hello. Good evening, good evening, good evening, everybody. My name is Shubham Jagdish and welcome back to the channel. तो बॉस, Symbiosis कॉलेज काफी फेमस है, पुणे के अंदर इसका मेन कैंपस है, इसको हम लोग एस सी एम एस भी बोलते हैं। इनके फॉर्म्स आउट हो गए हैं फॉर 2024। अगर आपको Symbiosis के अंदर एंटर करना है तो आपको पेपर देना पड़ता है Symbiosis एंट्रेंस टेस्ट, जिसको हम एस ई टी के नाम से भी जानते हैं। अगर लॉ करना है तो एस एल ए टी का पेपर देना है, और इंजीनियरिंग के लिए अगर आपको एंटर करना है तो S I T triple E का पेपर देना होगा। तो मैं बात करने जा रहा हूं आज एस ई टी के बारे में, इनकी डेट्स क्या हैं, पेपर में आएगा क्या, किस कोर्सेज के लिए आप एलिजिबल हैं, कब इसका पर्टिकुलर पेपर है, सारी बातें इस पर्टिकुलर वीडियो में की जाने वाली हैं। और आप चाहें तो इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं अगर आपका एम है कि हमें टीयर 1 कॉलेज में जाकर पढ़ना है आफ्टर क्लास 12th। और अगर आपको लगता है कि यार सर प्रिपरेशन कहाँ करेंगे, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फतेह नाम का कोर्स है, बहुत फेमस है, जाकर उसमें एनरोल कर सकते हो। और मेरे साथ आप सभी लोग Symbiosis और इसी की तरह सारे कॉलेजेस की एंट्रेंस प्रिपरेशन करना अभी से शुरू कर सकते हैं। चलो बॉस, आइए शुरू करते हैं Symbiosis से और जानते हैं इनका ओवरव्यू क्या है एस ई टी टेस्ट को लेकर। तो बॉस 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 हमने खोल दिया है ओवरव्यू। अच्छा, आपको जाना है तो ये सब कुछ चेक कर सकते हो आप S E T test dot O R G के अंदर सब कुछ वहां पर मिल जाने वाला है। अगर आपका एम है बी बी ए करना, जो कि B B A honours slash honours with research काफी बेहतरीन इनका प्रोग्राम है। अगर आपको करना है बी सी ए का प्रोग्राम, आपको बी बी ए I T, जिसको कंप्यूटर में थोड़ा रुचि है और बी बी ए I T जैसा कोर्स सिर्फ इसी पर्टिकुलर कॉलेज के अंदर मिलता है, उस पर भी अप्लाई कर सकते हैं। Then B A in mass communication, B S C in economics honours. बताना चाहता हूं कि पूरे इंडिया में एकमात्र कॉलेज है जो इकोनॉमिक ऑनर्स करने के लिए सभी बच्चों को एलिजिबल रखता है जिन्होंने मैथ्स ले रखी है या नहीं ले रखी है। अगर आपने मैथ्स नहीं ले रखी है और आपका मन है इकोनॉमिक ऑनर्स जैसा कोर्स परस्यू करने के लिए, तो इंडिया में एकमात्र कॉलेज मिल रहा है आपको जिसका नाम है Symbiosis. पेपर देना पड़ेगा Symbiosis एंट्रेंस टेस्ट का। Then moving ahead, BA in applied statistics and data sciences के ऊपर भी एक कोर्स है, sorry BSc in applied statistics and data sciences. इसमें सब बच्चे एलिजिबल हैं, ऐसा नहीं है कि आपको स्ट्रीम स्पेसिफिक चीजें हैं। अगर आपने ट्वेल्थ पढ़ा है, आपने 50% मार्क्स स्कोर किए हैं, आप सभी लोग इस सारे प्रोग्राम्स के अंदर एलिजिबल हो रहे हैं। कंप्यूटर बेस्ड ये हमारा टेस्ट होता है। अब कैसे कैसे टेस्ट होने वाला है, यहां पर कोर्स दे रखा है, किस कॉलेज में कौन सा कोर्स है, और, अ, let's say S I C S R एक कॉलेज है, Symbiosis Institute of Computer Studies and Research, तो यहां पर कौन से कोर्सेज अवेलेबल हैं, B C A honours available है और B B A I T available है। लाइकवाइज कॉलेजेस की लिस्ट दे रखी है, आप किसी भी कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो। मेरे हिसाब से सबसे फेमस कैंपस जो है इनका वो पूना का है, बहुत शानदार यूनिवर्सिटी है और सबसे ज़्यादा फेमस है ये अपने मैनेजमेंट प्रोग्राम के लिए और लॉ प्रोग्राम के लिए। तो अगर तुम्हारा इन दोनों में से एम है तो ये यूनिवर्सिटी पकड़ के चलो भाई, ठीक। उसके बाद इसके कैंपसेस नोएडा में भी है, बैंगलोर में भी है, हैदराबाद में भी है। तुम्हारा जहां पर भी एडमिशन हो, ये डिसेंट कॉलेज है, यहां पर एडमिशन लिया जा सकता है। अब आइए जरा देखते हैं एसईटी का टेस्ट स्ट्रक्चर क्या है। बहुत सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपका पेपर हो रहा है ये 5 मई को, पहले से ही डिसाइडेड है। 5 मई संडे एसईटी का पेपर होने वाला है, Symbiosis entrance test. Similarly eleventh मई को इसका रिजल्ट आने वाला है। एक घंटे का पेपर होगा, साढ़े ग्यारह से साढ़े बारह बजे के बीच में पेपर होने वाला है। और पेपर में आएगा क्या, वही सारी चीजें जो आप CUET और आईआईएम्स के लिए पढ़ते हैं। आपको जनरल इंग्लिश के 16 क्वेश्चन मिलने वाले हैं, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के 16 क्वेश्चंस मिलेंगे, जनरल अवेयरनेस के 16 क्वेश्चंस मिलेंगे अगेन, एंड लॉजिकल रीजनिंग और एनालिटिकल रीजनिंग के 12 क्वेश्चन मिलने वाले हैं। तो 60 क्वेश्चन, 60 मार्क्स और 60 मिनट्स का आपको समय मिलेगा। एक घंटे का पेपर होगा, एक ही अटेम्प्ट मिलेगा सब बच्चों को। पेपर होने वाला है फिफ्थ ऑफ मई को। अच्छा, फॉर्म फिलिंग की डेट क्लोज हो रही है ट्वेल्थ या थर्टींथ अप्रैल को, अभी मैं आगे एग्जैक्टली आपको बता दूंगा। अब ऐसा नहीं कि आपने रिटन टेस्ट आपने परफॉर्म कर दिया तो और कुछ नहीं, रिटन टेस्ट देंगे उसकी वेटेज रहेगी 70% और उसके बाद पर्सनल इंटरव्यू देंगे उसकी वेटेज रहेगी 30% और कंबाइंड रिजल्ट मिलाकर एक मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी, उसके बाद सिलेक्शन होगा। अगर मान लेते हैं सर आपका Narsee Monjee में एडमिशन हो गया है, क्राइस्ट में एडमिशन हो गया और Symbiosis में एडमिशन हो गया है, तो कंफ्यूजन आता है बच्चों को। उस केस में हमें Symbiosis को पहली प्रेफरेंस देनी है when it comes to their Poona campus. ठीक, खैर आगे बात बढ़ाते हैं। मेरिट लिस्ट कैसे दी जाएगी एसईटी के बेसिस पर, कितने परसेंट वेटेज है एंट्रेंस को, कितने परसेंट वेटेज है पीआई को, ये यहां पर आगे दे रखा है। तो चलो बॉस अब आगे बढ़ते हैं और दूसरी चीज से रूबरू कराते हैं आपको। चलिए भैया रूबरू कराते हैं हम आपको इंपॉर्टेंट डेट्स से। इंपॉर्टेंट डेट्स क्यों इंपॉर्टेंट है आइए जरा देख लेते हैं। पेपर, बिल्कुल ठीक बोला था मैं, रजिस्ट्रेशन क्लोज हो रहे हैं ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल को, तो मेरी मानो तो तुम आज ही रजिस्ट्रेशन इसका कर लो। क्यों रजिस्ट्रेशन कर लो? Because मनपसंद की टेस्ट सिटी नहीं मिलती है बाद में जाकर। अगर हम डेट में देर में जाकर इस पर्टिकुलर एग्जाम के लिए रजिस्टर करेंगे तुम्हें लगे अच्छा प्रिपरेशन तुम बाद में कर सकते हो, तुम्हें लगे तो हमारा एक क्रैश कोर्स शुरू होगा CUET और फतेह का from fifteenth of March, right after after your board examination. तुम्हें लगे तब से पढ़ सकते हैं, हाँ तब भी डेढ़ महीने का समय मिल जाएगा, हम लोग आराम से क्लियर कर लेंगे चीजों को। लेकिन तुम्हें फॉर्म आज भरना पड़ेगा। फॉर्म आज भरो सो that जो आपका टेस्ट सिटी हो वो जो आप सिटी चूज करो उसमें मिल सके, ठीक है ना बॉस। फिर पेमेंट क्लोज भी हो जाएगा ट्वेल्थ अप्रैल को। एडमिट कार्ड लाइव होने वाले हैं पच्चीस अप्रैल से लेकर तीस अप्रैल के बीच में, सेट टेस्ट वन और टेस्ट टू के अलग अलग प्रेफरेंस में। और उसके बाद पेपर हो रहा है फिफ्थ मई को, रिजल्ट आ रहा है ग्यारह मई को, और फाइनल रिजल्ट मिल रहा होगा आपको मई 22 को। तो मई 22 को पता चल जाएगा कि आपका सिलेक्शन Symbiosis में हो रहा है या नहीं हो रहा है। थोड़ा अगर तबीयत से पढ़ाई कर ली तो ये कॉलेज में आपको शुभम 100% लेकर जा रहा होगा। खैर आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और उसके बाद हम बात करते हैं कि how to register, कैसे रजिस्टर करना है। एक सिंपल सा प्रोसेस है आपको एसईटी के अंदर रजिस्टर करने का। कैसे करेंगे रजिस्टर? चलो भैया चलो, यहां गए, यहां गए, यहां गए, एक सेकेंड। यहां पे पूरा प्रोसेस दे रखा है आपको रजिस्टर कैसे करना है, मोड ऑफ पेमेंट दे रखा है और, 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 और इस लिंक पर आप क्लिक करेंगे और अपना रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कर सकते हैं। यहां पे लिखा हुआ है register online on this link and शुरू कर सकते हो। अप्लाई now पर जाएंगे, अप्लाई now पर जाने के बाद आप फॉर्म फिल करना शुरू कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अच्छा, अगर और उसके बाद जानना हो कि टेस्ट सिटीज कौन-कौन से हैं, हमारे शहर में पेपर होगा कि नहीं होगा, तो आप यहां पर देख सकते हैं आप किस भी सिटी को बिलोंग करते हैं और आपकी सिटी में सेंटर है कि नहीं। जैसे मैं लखनऊ को बिलोंग करता हूं तो मैं चेक करता हूं कि इनका सेंटर लखनऊ में पड़ने वाला है कि नहीं। जी हाँ, उत्तर प्रदेश में कई सारे सिटीज के अंदर है जिसमें लखनऊ और कानपुर भी है। सिमिलरली आप अपना स्टेट चूज करिए और देखिए कि आपके शहर में ये पेपर हो रहा है कि नहीं हो रहा है। सो मेरे हिसाब से मैंने आपको पूरा एक आइडिया दे रखा है कि कैसे आपको इसके अंदर एनरोल करना है। जाकर आज ही फॉर्म फिल कर सकते हैं। कमाल की यूनिवर्सिटी है, कोई भी सेकंड थॉट इस पर्टिकुलर कॉलेज के लिए नहीं रहना चाहिए। हाँ, अगर आपको लगेगा सर मैं तो पढ़ रहा हूँ दिल्ली यूनिवर्सिटी जाने के लिए, लेकिन अगर मैंने इसमें एडमिशन हो गया तो क्या ये फीस वीस रिफंड होती है? हाँ जी भाई, फीस रिफंड होती है बिल्कुल। Let's say आपका CUET निकलकर एसआरसीसी आप पहुंच चुके हो और उसके बाद भी चाहोगे कि मेरा Symbiosis का पैसा वापस आ जाए, तो रिफंड पॉलिसी हमेशा ऑन रहती है as per new government law. ठीक, कैसे प्रिपेयर करना है ये मैंने बता दिया। फतेह हमारा कोर्स है, अभी से प्रिपेयर करना है तो अभी रजिस्टर कर सकते हो, एग्जाम के बाद से रजिस्टर करना है तो तब क्रैश कोर्स लॉन्च हो रहा है फिफ्टींथ ऑफ मार्च को, तब से कर सकते हैं। लेकिन करना एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है, जाओ और फॉर्म भरो। अभी तक फॉर्म्स आ चुके हैं Narsee Monjee कॉलेज के, मैंने बना रखा है वीडियो, और अब फॉर्म आ चुका है Symbiosis कॉलेज का, और कमिंग एक वीडियो और आने वाला है Christ University के लिए। तो बॉस वेट किस चीज़ का है, जाना फटाफट फॉर्म भरना। मिलते हैं बहुत जल्दी एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then keep smiling and keep learning. Bye bye.